Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना। तो दोस्तों, जिन लोगों को सैमसंग के फ़ोन में गूगल का TalkBack यूज़ करके एक्सपीरियंस लेना था, जिन लोग सैमसंग के फ़ोन में गूगल का TalkBack इंस्टॉल करके यूज़ करना चाहते थे, उनके लिए आज का ये वीडियो है। और सिर्फ उन्हीं के फ़ोन में नहीं, सैमसंग के फ़ोन में तो इंस्टॉल होगा ही, लेकिन अदर फ़ोन में भी TalkBack ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो ए पी के हमने टेलीग्राम चैनल पर रखा हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड करके इसको यूज़ कर सकते हो। और काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, बहुत अच्छे से काम करता है और काफ़ी फास्ट काम करता है। तो आप लोग इसे इंस्टॉल करें ए पी के फाइल से, और इंस्टॉल करने के बाद आप लोग इस वाले TalkBack को यूज़ करके अपना एक्सपीरियंस जो है शेयर कर सकते हो हमारे साथ। काफ़ी ज़्यादा फास्ट ही चलता है, हमने यूज़ करके देखा है। और ख़ास करके सैमसंग यूज़र्स भी इस TalkBack को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। जो लोग चाहते हैं सैमसंग के फ़ोन में Google TalkBack को यूज़ करना, क्योंकि सैमसंग के फ़ोन में जो है सैमसंग का TalkBack चलता है, तो आप लोग अगर गूगल का TalkBack यूज़ करना चाहते हो तो इस वाले TalkBack को आप अपने फ़ोन में यूज़ करके देख सकते हो। सारे ऑप्शंस आएंगे जो गूगल के TalkBack में है, आपको सारे ऑप्शंस वहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। TalkBack का जो थर्टीन वाला वर्जन था, थर्टीन पॉइंट वन नहीं, थर्टीन वाला वर्जन था, वो आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग सैमसंग के फ़ोन में गूगल के TalkBack को यूज़ करके देख सकते हो। बाकी सिर्फ सैमसंग वाले नहीं, अदर यूज़र भी उस TalkBack को यूज़ करके देख सकते हैं। और हमने जो सेटिंग बताई है उस सिंपल सेटिंग को आपको ज़रूर कर लेना है सैमसंग यूज़र्स को, ताकि आपको आपका डिफ़ॉल्ट TalkBack और ये सेकेंडरी TalkBack दोनों यूज़ करने में समस्या ना हो। तो मैं हूं आपका दोस्त जीतू राज। चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने के लिए मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ Samsung Galaxy M fifty three five G. तो अब हम सैमसंग के फ़ोन में गूगल का TalkBack इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पे आपको जाना है। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी। याद रहे, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में ए पी के नहीं दिया जा सकता, इसके लिए हमने चैनल की लिंक दी है और चैनल पे ए पी के रखा हुआ है। ठीक है, तो आपको TalkBack का ए पी के वहाँ से इंस्टॉल करना है। ए पी के इंस्टॉल करना सबको आता है, सिंपल ए पी पे, ए पी के पे क्लिक करना है और इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। ठीक है, तो वो ए पी के आपके फ़ोन में हो जाएगा इंस्टॉल, और ये सभी फ़ोनों में होगा, जिनके रेडमी के डिवाइसेस है, जिनके अदर डिवाइसेस, सभी के फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा ये, और इंस्टॉल हो जाएगा और आप उसको ईजिली यूज़ कर पाओगे। आप जो है काफ़ी फास्ट एक्सपीरियंस कर पाओगे उस TalkBack को। ठीक है, तो आपको सिंपल TalkBack को ऑन करना है, ए पी के को इंस्टॉल करना है, और ए पी के को इंस्टॉल करने के बाद जो सेटिंग यहाँ पर मैं बताऊंगा वो करने वाला है, करना है। तो हम लोग सिंपल एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में जाएंगे सबसे पहले, और वहाँ पर जाके देखेंगे हमें क्या चेंजेस करने हैं।
Home. Settings.
Setting में चलेंगे,
Settings.
सेटिंग में आने के बाद हम लोग एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में जाएंगे।
Uh, Google. Advanced fee. Battery and apps. General. Accessibility. Accessibility.
Accessibility setting में जाके हमें ये इंस्टॉल एप्लीकेशन उसमें जाना है,
About accessibility. Installed apps. One of nine apps are in use.
ठीक है। इंस्टॉल्ड ऐप्स इसमें आपको जाना है। सैमसंग यूज़र इस तरह से जा सकते हैं और जो अदर यूज़र्स है वो डाउनलोडेड ऐप्स में जा सकते हैं एक्सेसिबिलिटी में आने के बाद।
Installed apps.
अब यहाँ पर एकदम लास्ट में आप देखोगे, यहाँ पर आपको देखिए मिलता है TalkBack ऑफ है, ठीक है, लेकिन हमारे फ़ोन में TalkBack तो ऑन है, लेकिन यहाँ पर TalkBack ऑफ है, तो हमें इसको ऑन करना है।
TalkBack off.
लेकिन इसको ऑन करने से पहले आपको जो है सारा सेटअप जो है इसका करना पड़ेगा, वो हम यहाँ पर आपको बताएंगे। और हमारा जो डिफ़ॉल्ट TalkBack वो यहाँ पर है, देखिए दिखाते हैं आपको जो डिफ़ॉल्ट है सैमसंग का,
Installed apps. Accessibility menu. Accessibility. Navigate up. Install. Accessibility menu.
जो डिफ़ॉल्ट वाला TalkBack वो यहाँ पर है, दिखाते हैं आपको, ये देखिए
Access. TalkBack.
है ना, जो सबसे बाहर है,
Spoken assist. Talk. TalkBack. Talk zero two TalkBack. On. Window TalkBack.
है ना, ये हमारे डिफ़ॉल्ट वाला TalkBack है जो कि ऑन है। हम यहाँ पर इंस्टॉल ऐप में जाएंगे, यहाँ पर हमें दूसरा वाला TalkBack दिखाई दे रहा है जो कि ऑफ है, ठीक है।
Accessible. Installed apps. Install. TalkBack. Off.
हम इसको ऑन करेंगे,
TalkBack. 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 Off.
ठीक है, अभी ये ऑफ है।
TalkBack shortcut.
TalkBack शॉर्टकट पहले हम इसको ऑन कर लेंगे,
Off. TalkBack shortcut.
इसको ऑन करेंगे,
Allow TalkBack to have full control of your view and full view use view and use to uninstall deny. Allow.
अलाउ करेंगे इसको।
Choose how to start or stop this function. Accessibility button settings.
एक्सेसिबिलिटी बटन पे भी कर सकते हो,
Not checked. Tap the accessibility. Ex- not checked. Press and hold volume up and down keys for 3 seconds.
ठीक है। Not check, press and hold volume up and down key for three second. अब हमारा जो डिफ़ॉल्ट TalkBack है हमने उसको वॉल्यूम अप और पावर की पे सेट करके रखा हुआ है। इस पे यहाँ पर देखिए
Not checked. Press side and volume up keys.
हमने सैमसंग सैमसंग का जो डिफ़ॉल्ट TalkBack है press side and volume up key पे हमने सेट करके रखा हुआ है। तो हम ये
Not checked. Press and hold volume up and down keys for 3 seconds.
इस पे क्लिक करेंगे हम लोग, ठीक है, इस पे चेक कर लेंगे हम,
Not checked. Press and hold volume up and down keys for 3 seconds.
इस पे हम लोग चेक करेंगे। अगर मान लीजिए आपने वॉल्यूम अप और डाउन की पे आपका TalkBack रखा हुआ है तो आपको क्या रखना है, यहाँ पर
Not checked. Press side and volume up keys.
press side and volume up key, यानी कि पावर बटन और वॉल्यूम अप की पर आप इसको सेट कर देंगे, ठीक है। अब इससे होगा क्या दिखाएंगे आपको, कैंसर और ओके बटन है, ओके कर लेंगे,
Cancel. OK. TalkBack. Settings. How to use TalkBack.
ठीक है। अब हम यहाँ से बाहर चलेंगे।
Swipe right or left. Installed apps. Switch act. TalkBack off.
अब ये TalkBack ऑफ है। अब हम हमारा जो डिफ़ॉल्ट TalkBack है उसको बंद करेंगे,
TalkBack off.
ठीक है। अब हम वॉल्यूम अप और डाउन की प्रेस करेंगे और जो हम लोगों ने इंस्टॉल किया हुआ TalkBack जो इंस्टॉल एप्लीकेशन में दिखा रहा है उसको हम ऑन करेंगे वॉल्यूम अप और डाउन की को दो तीन सेकेंड तक होल्ड करने के बाद, ठीक है।
Press and hold both volume keys for 3 seconds to use TalkBack.
ऑन करेंगे,
Screen hidden. Do gesture tap with three fingers to open TalkBack menu. TalkBack. Copy last spoken. Screen search. Show screen. Showing screen. Installed apps.
यहाँ पे देखिए
TalkBack on 9 of 9. Enlist 9 items.
जो इंस्टॉल एप्लीकेशन में TalkBack ऑफ था, अब वो TalkBack ऑन हो चुका है।
Double tap to active.
और ये सारी चीज़ें भी बोल रहा है क्योंकि नया TalkBack double tap to activate ये सारी चीज़ें बोलेगा, क्योंकि पहले नहीं बोल रहा था, पहले हमने इसको बंद करके रखा हुआ था। देखिए
TalkBack on 9 of 9. Double tap to activate.
सारी चीज़ें यहाँ पर ये बोल रहा है। ठीक है, तो अब हम जो इसको देखेंगे किस तरह से काम करता है। TalkBack सेटिंग में पहले चलेंगे,
TalkBack menu. Read from next item. Copy last spoken. Spoken left. Screen search. Hide screen. Voice command. TalkBack settings.
इस पर चलेंगे।
TalkBack settings. Navigate up. Button out of list.
अब जैसे गूगल, जैसे कि Google TalkBack में ऑप्शन आ जाते हैं,
Double tap to active. Cover proximity sensor. Text to speech for sound and vibration.
सारे सेम टू सेम ऑप्शन है TalkBack सेटिंग में। यहाँ पर
Automatically describe icons. Braille. Heading.
पहले सैमसंग के TalkBack में ये ऑप्शन नहीं आता था, यहाँ पर देखिए ऑप्शन भी आपको देखने के लिए मिलेगा।
Automatically describe icons. Hear descriptions when you focus on an unlabeled icon. Off. Switch.
ये ऑफ है, आप इसको ऑन या ऑफ अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो सैमसंग के फ़ोन में भी अब।
Double tap to activate.
यानी कि जो लोग सैमसंग के TalkBack से मतलब परेशान थे वो लोग ये TalkBack इंस्टॉल करके अब जो है यूज़ कर सकते हैं। और काफ़ी ज़्यादा फास्ट है ये, काफ़ी मतलब काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। और सिर्फ सैमसंग यूज़र ही नहीं तो जिनके पास स्मार्टफोन है वो लोग ये TalkBack को इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट चलता है,
Braille, Braille, gender to advance, open, collect, draw, self, pause, stop, zero, five, nav, talk, back, custom, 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 cover, autumn, braille, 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 gender to advance, open, talk back, to braille,
काफ़ी ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा फास्ट चलता है और एकदम स्मूथ फील हो रहा है। आप लोग इसके इसको यूज़ करके जो है देख सकते हो। और इसको यूज़ करके जो है आपको अगर कोई भी समस्या होती हो रही है तो आप इसको रिपोर्ट भी कर सकते हो। सिंपल आपको आ, मतलब प्ले स्टोर पे सॉरी ए पी के पे जाना है, वहाँ पर जो रिपोर्ट का ऑप्शन मिलता है वहाँ पर क्या कि रिपोर्ट कर सकते हो।
Braille, general, tutorial and help, zero six eleven, out of list, when, stop, button, double tap to activate.
या फिर ये जो TalkBack आप यूज़ करके अच्छा सा एक्सपीरियंस मिलता है। आप लोग जो लोग कहते थे कि भाई सैमसंग के TalkBack में परेशानी है, अदर TalkBack यूज़ करके देखना है, जिनको एक्सपीरियंस करना है वो लोग एक्सपीरियंस कर सकते हैं। सिंपल आप एक्सपीरियंस करो इसको। और जो है कोई भी अगर आपको समस्या आ रही है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके जो भी आपको रिपोर्ट करना है कमेंट बॉक्स में आप रिपोर्ट करो, हमें बताओ। तो आ, हो सकता है कि इसके जो है प्रॉब्लम्स हम सामने तक पहुँचाए, आपके प्रॉब्लम्स जो है आ, सामने तक पहुँचाए।
Zero six, tutorial.
तो आप लोग इसको यूज़ करो और किस तरह से ये काम करता है आप लोग देखो। जो सैमसंग यूज़र है वो यूज़ करके इसको देख सकते हैं।
Open TalkBack at the Play Store. Back, button.
और याद रहे जब भी आप ये TalkBack ऑन करते हो और बैक बटन से एग्जिट करना चाहते हो यहाँ से, है ना, यानी कि TalkBack से बैक बटन से बाहर जाना चाहते हो तो आपको दो बार बैक बटन प्रेस करना पड़ेगा।
Installed apps. TalkBack on 9 of 9 and list 9 items.
ठीक है, एक बार बैक बटन पर डबल टैप करोगे तो बैक नहीं होगा, दूसरी बार जब बैक बटन पर डबल टैप करोगे तुरंत तो ये बैक हो जाएगा।
Double tap to active.
तो आप यूज़ करके अपने फीडबैक दीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए सैमसंग यूज़र्स को कैसा लगा ये TalkBack यूज़ करके। जो लोग हमेशा से कहते थे सैमसंग के फ़ोन में गूगल गूगल का TalkBack कैसे इंस्टॉल करें, वो लोग इस TalkBack को यूज़ करके टॉक Google TalkBack का एक्सपीरियंस ले सकते हैं।
Stop button. Pause button.
मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
Double tap to activate.